कि हलो दोस्तों स्वावत करता हूं आपके अपने यूटूब चैनल इस्टडी टीम में तो आए हम संख्या पद्रभी का एक नया टैपिक कि नंबर आप डिजीट अंको की संख्या ग्याद करना सिखते हैं कि आए इस्टार्ट करते हैं यहीं हम एक से कोई संख्या लिखते हैं एक से लेके और कोई संख्या नौ तक लिखते हैं तो इसमें बस एक एक डिजीट प्रयोग होता है क्या होता है एक डिजीट एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ और नौ एक एक डिजीट प्राप्त होता है उसके आगे लिखेंगे तो चालू होता है दस कि इगारह कि बारह कि निनावेता है कि यहां क्या देख रहे हैं तो इसमें दो ढूआ इसमें फिर्यों है इसमें उसमें फैम 9 तक क्या है हमणा दोडो डी प्राप्त हो रहा है कि इसके आगे चले हम लोग तो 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 सौ से 999 तक क्या है कि तीन तीन दीजिट प्रियोग हो रहे हैं कितने प्रियोग हो है उसमें एक डीजिट प्रियोग हो रहा है इसमें दो डीजिट प्रियोग हो रहा है इसमें क्या है तीन डीजिट प्रियोग हो रहा है अगर आगे चलते हैं तो एक हजार से 9999 तक इसमें कितने डिजित प्रयोग हो रहे हैं तो हम बताएंगी कि इसमें 4-डीजित प्रियोग रहे हैं एक से लेकिए 9 तक 1 डीजित प्रियोग रहे हैं 10 से 99 तक 2 डीजित प्रियोग परतेक संख्या में दो दीजिट प्रयोग हो रहे हैं तो सव से 999 तक क्या हो रहा है परतेक संख्या में तिन डीजिट प्रयोग हो रहे हैं एक हजार से 999 तक कितने डीजिट प्रयोग हो रहे हैं तो यह परतेक संख्या में चार डीजिट प्राफ्थ हो रहे हैं इस परकार हमें समझ में आ गया कि एक ते नौ तक एक डिजिट दस से 99 तक दो डिजिट सो से 999 तक तीन डिजिट और एक हजार से 9999 तक चार डिजिट इस परकार आगे भी दस हजार से उपर जाएंगे कि दस हजार से उपर भी जाते रहेंगे उसमें क्या होगा दस हजार से उपर जाएंगे तो उसमें कितने दिजिट प्रयोग होंगे तो उसमें पाच डिजिट फिर ऐसे ही बढ़ता जाएगा जितने संख्याएं आगे बढ़ेंगे उतना डिजिट क्या होगा बढ़ता जाए अगर 10,000 हो जाएगा तो इस परकार हम देखते हैं कि एक से नव तक एक डीजिट दस ते लेकिन निनानवे तक दो डीजिट सो से निनानवे तक तीन डीजिट और एक हर्यां से नों सो नौजार नों सो निननानवे तक चार डीजिट हैं कि इतनी बात तो समझ में आ गई होगी तो यहां देखिए यह एक डीजिट में तो इहां से लेके एक नों तक कितने डीजिट हो गया एक ही डीजिट लेकिन सौ से लेकर दस से लेकर कीतना प्रेयोंो रहा है तो दोड़ीं तो टोटल नीनानवे तक कितने हो जाएंगे एक से नीनानवे तक तो नीनानवे संख्या गड़ गया अगर हम निकाले यह से 1 से ligi 99 तक नीकालते है टोटल लेले लेते हैं एक इनानवे तक लेते हैं तो नहीं हो गया कि यह संख्या कितनी बचे तो suicide बॉन से निहों घर जाएंगा तो कितनी बचनी आप कहेंगे कि यह नभ़ेpt हां है यह नभब कि कैसी है जो दो डीजिट प्रेयोग हो रहे हैं यह 90 संख्याइं कितनी प्रेयोग हो रहे हैं इसमें तो यह नभी है जो एक एक अंका प्राप्त हो रहा है यह 90 संख्याइं है जो दो दो अंका प्राप्त हो रहे हैं अब देखिए एक से लेके 999 तक जाएंगे तो यह क्या तब बच जाएगा तीन अंकों का तो इसमें से 999 में से अगर 99 घटा देंगे यह कितनी बचेगी तो यह बचाएंगे यह 900 संख्या है यह 900 संख्या कैसी है जो 3-3 अंका है अब यह आगे जाएंगे तो यह एक से लेके 9995 तक लेंगे पूरा तो इसमें क्या है तीन अंगों वाली सब गटा देते हैं मैं ि rok IKEA क्योंकि सब नेकर एक प्रेयो होग़ुआ है दो फैब इन अंग मसुरुआ है तो यह से किना है नौ świe कि यह cutter दीजिए यह क्या हो जाएगा आपका को कहेंगे कि यह ne को कि यह नो हजार संख्याय है उनमें परतेक में कितने प्रेयोंगे चारण एक से यह नौ संख्याय है उसमें एक एक अंग नब्य संख्याय है इसमें दू-दू अंग 900 संख्याय है इसमें तिन तिन अंग और यह क्या है कि नौ हजार है इसमें कितने प्रेयोंगे कि इतना आप लोगों कंफर्म हो गया होगा आगे देखते हैं हमने क्या ग्याद कर लिया हमने ग्याद कि एक से नो तक एक से नो तक जो संख्याएं हैं वो कितनी संख्या है तो नौ संख्याएं है अपरतेक में कितने अंक फिर्यों हो रहे हैं एक ही यह तोटल है डिजिट कितने होगए नोडिजिट होगए आ कि यह का यह का यह नो से नीनावडे तक हो गया है अगर नोसे कितनी निकाल है य निकाला है घुणिटना किटने संख्या whisky nila geneta नवे निकाला है तो ये नब्वे संख्याइ जो है वह कितने में कि तो यह पुरक्त एक तो टोटल पहली कितना हो जायेगा को टोटल अंख हो जाएगा एक सोउसी टोटल कितना हो जाएगा 180 है फिर आगे देख रहे हैं कि यहां तो सो से लेके 999 तक हमने निकाला है कितना निकाला है कितनी संख्या हो गई 900 एक नहीं संख्या निकाला है 900 900 संख्या निकाला है कि यह हो गई 900 संख्या जो 900 संख्या कितनी अंग की है तो टोटल कितने अंग हो जाएंगे नतली 27 मतलब 2700 यह टूटल क्या हो जाएंगे अंग हो जाएंगे आगे कि आगे कि एक हजार से लेके 9999 तत यह परते कितने कितने अंग है यह निकाले हैं आप कि यह तो टूटल आपका हो जाएगा 9000 यह कितना हो जाएगा 9000 9000 कितने अंग है परतेक में तो चार चार अंग है कितने अंग है चार चार अंग है यह हो जाएगा 36000 एक बार पुना देख लेते हैं कि एक से नव तक कितने अंग हो जाएगे एक से नव तक तो टूटल नव अंग हो गए तो नव अंग एक एक अंग का है तब परतेक अंग तर नवेकम नव हो जाएगे तो टूटल कितने अंग हो जाएगे एक से नव तक लिखने में हमरें नव अंग की जरूरत पढ़ेगे अगर हम 10 से लेके 99 तक लिखते हैं तो ऐसी संख्याएं कितनी है तो ऐसी संख्याएं नवे संख्याएं हैं जो दो अंग की लिखी जाएंगी कितनी लिखी जाएंगी तो दो दो अंग की जो संख्याएं हैं वह कितनी लिखी जाएंगी नवे लिखी जाएंगी अगर 10 से लेके 99 तक हम लिखे तब क्या होगी 10 से लेकर 99 तक लिखते हैं तो अगर 180 संख्याएं आपको दी रहेंगी अगर 180 संख्याएं मिल जाएंगी तो आप 10 से लेके 99 तक लिख सकते हैं कि इतना कंफर्म के अब देखें यह क्या है है 200 से लेके 999 तक लिखना है तो टोटल कितने कि संख्याएं होंगी तो टोटल सो से लेके 999 तोक टोटल 900 संख्याएं होंगी टोटल संख्याओं की संख्या कितनी जैसे कि सव एक सव एक सव दो एक सव तीन यह संख्या अगर गिनेंगे तो टोटल संख्या कितनी होगी 900 लेकिन परते कि संख्या कितने अंकी है तो कह रहे हैं कि यह तीन अंकी है तो उसमें तीन का गुना कर देंगे यह 27 क्या हो जाएगा यह हमारा 2700 अंक हो जाएगा यह 2700 क्या है अगर हमें 2700 अंक दिया होगा अगर 2700 अंक हमें मिल जाए तो हम 100 से लेके 999 तक क्या गिंती हम लिख सकते हैं अगर 2700 अंक से अगर कम मिलेगा तो हम 100 से लेके 999 तक नहीं लिख सकते हैं ठीक टोटल कितनी संक्या चाहिए तो 2700 टोटल का टोटल 2700 अगर मिल जाएगी संक्या तो हम 100 से लेके 999 तक लिख सकते हैं कि उसी परकार आगे यह 1000 से लेके 9999 तक इसमें टोटल कितने अंक होंगे तो टोटल यह संख्या होगी 900 संख्याओं की संख्या कितनी होगी 900 जो 900 संख्याएं हैं वह पड़ना होगी दोन कितनी संख्याओं होगी रिषिए और हो इसमें देख रहे हैं कि परते हम ने कितने अंक हो नहएं तो है कि टोटल आपके कितने हो जाएंगे तो गुणा कर देंगे नचाव के 36000 हमारा टूटल क्य हो जाएंगे 36,000 टोटल हमारे अंक हो जाएंगे यह अंक कैसे होंगे यह अंक कैसा है तो यह अंक आप बताएंगे कि यह अंक अगर 36,000 हमें अंक मिल जाएगा अगर 36,000 हमें अंक दिया होगा तो हम 1000 से लेके 9,999 तक क्या करते सकते हैं यह संख्याएं हम लिख सकते हैं कि इतना कनफर्म हो गया अब इसी को लिखी तो भासा में हमने कर लिया है कि 1 से 9 तक कितनी टोटो संख्याएं होंगी नव यह टोटल संख्याएं कितनी होंगी यह तो हमारा संख्याएं नव और परतेक अंग कितने अंक होंगे तो कहेंगे कि परतेक अंग एक अंका होगा तो टोटल आंगे कितने हो गए नो है हुआ है टोटल कितने हो गए 9 है दस दस से लेके 99 तक टोटल कितनी संख्याएं ओंगी तो संख्याएं तो 90 हो जाएगी भरते कितने अंके ahí दो अंके तो यह क्या हो गए 180 अंक दो आंके हो गए 180 अंक दो दो आंके हो गए उसी परकार 100 से लेके 999 तक टोटल कितने संख्याइं हो गई तो टोटल संख्या की संख्या हो गई 900 अब पर्तेक अंग कितने अंग की हें तो तिन तिन अंग की है जब पर्तेक अंग तो टोटल अंग कितने हो जाएंगे तो नतली 2727 यह हमारा टोटल क्या हो गया अंग हो गया उसी परकार एक हजार से लेके 9999 तक टोटल संख्या कितनी होगी तो संख्या तो होगी 900 परतेग संख्या कितने अंक की है चार-चार अंक तो चार का गुणा कर देंगे तो यह हमारा 36,000 अंक क्या हो जाएगा चार-चार अंक क्यों हो जाएगे यह तो समझ में आ गया और एक फर्मूला है जिसके दुआरा हम संख्या ग्याद कर सकते हैं क्या कर सकते हैं संख्या ग्याद कर सकते हैं नोट कर लिजेगा नोट कर लिजेगा यन डिजिट वाले संख्या है क्या होता है नव गुड़े दस पर यन माइनस वन होता है इस फर्मूले से भी हम क्या कर सकते हैं संख्या निकाल सकते हैं तो जैसे अगर पूछ दे कि दो अंको वाले क्या यन के अस्थान पर दो डिजिट वाले संख्या है कितनी होंगी दो डिजिट वाले दो डिजिट वाले संख्या है दो डिजिट वाले संख्या है 9 तो हो गया गुणे 10 पर यह क्या करेंगे 2-7 अगर यहन के आस्थान पर यह क्या होगा दो दो में से एक गटेगा एक अथार्थ की यह हमारे हो गया 90 इसी परकार अगर हमसे पूछ दे कि तीन डीजिट वाला अगर टीन डीजिट वाला पूछ दे तो एका करेंगे 9 गुणे 10 पर कि तीन माइनस वन है यह क्या है कि यह करेंगे तो दो गात हो जाएगा दो गात का मतलब सब यह हमारा नव सबागे है चार अंकों की भी इस परकार निकाल सकते हैं तो यह तो निकलेगी कि दो डीजिट कितनी संख्या होंगी तो यह तो निकलेगी हमारी संख्या 90 संख्या जो है वह दो दो अंकी होंगी यह 900 संख्या जो होंगी वह तिन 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 अंकी होगी फिर आगे भी अगर चार अंका भी निकालेंगे अगर हम 4 अंका भी निकालते हैं इस फर्मूले से तो 4 अंका भी निकालेंगे तो क्या होगा 9 तो लिखेगा ही गुणे 10 पर 4-1 अथार्थ यह क्या होगा 9 गुणे 10 पर 3 गार बरावर 9000 यह 9000 जो संख्याएं हैं जो 9000 संख्याएं होंगी वह कितने कितने अंकी होंगी यह 9000 संख्याएं जो है यह सिरा सिरा चार अंकों की होंगी अब हमें विश्वास है कि आप लोग को यह समझ में आ गया होगा चलिए आगे बढ़ते हैं इस परकार हम कह सकते हैं कि एक से लेके 99 तक एक से लेके 99 तक कुल कितने अंख होंगे कुल अंख कितने होंगे कुल अंख कितने होंगे कुल अंख कितने होंगे तो हम जानते हैं कि एक से लेके नौ तक तो नौ होते हैं और दस से लेके 99 तक निकाले हुए हैं उपर 10 से 99 तक कितने होते हैं तो हम निकाले हैं कि 180 होता है तो यह टूटल कितने हो जाएंगे 189 अगर 1 से 99 तक अगर निकालेंगे तो यह हमारा कितना आ जाएगा आगे चलते हैं एक से लेके 999 तक निकालेंगे तो कितना हो जाएगा जानते हैं कि 1 से 99 तक तो निकालेंगे तो 99 हो गया 99 तक तक तो हमने निकाल लिया है अगर इसको तोड़ेंगे तो यही तो तोड़ सकते हैं कि 1 से 99 तक लिख सकते हैं और 99 के बाद 999 एक से 99 तक आया सो से 999 तक तो एक से 99 तक तो हमने निकाल लिया है तो एक सो निकाल तक तो कितना है तो कहेंगे कि एक सो यह तो नवासी है प्लस सो से लेके इतना तक तो तो नौ सो होगा नतली सताइस कि यह टूटल कितना हो जाएगा कि अग्या कि इतना कंफर्म हो गया कि यह हमारा हो गया एक से नौ सो निनानवे तक पुलंको कि समक्य है कितनी हो गई अठाइस सो नवासी उसी परकार अगर हम निकालेंगे एक से एक से नौ हजार नौ सो निनानवे का तो क्या होगा तो हम जानते हैं कि एक से लेके निनानवे तक तो हमने निकाल लिया यह कितना हो गया तो यह हो गया आप कहेंगे कि लेकिन एक हजार से लेके एक हजार से लेके नो हजार नौ सो निनानवे तक हमने उपर निकाल लिया है तो कितना निकाला है देखिए कितना निकाला है यह कितना निकाला है 36,000 निकाला है यह न 9000 संख्याय होंगी परतेख चारंग के होंगी तो 36,000 यह हमारे क्या आ गया प्लस प्लस यह हमारा हो गया 36,000 यह करेंगे यह हमारा क्या आ गया 39,889 थिक तो हमें यह आगड़ा याद रखना होगा एक से लेके 99 तक 189 एक से लेके 999 तक 2889 एक से लेके 9999 तक 3889 आईए इससे समंदीत महत्मूर क्यूचन देख लेते हैं यह देखिए हमसे क्या पुछा है कि एक से 50 तक गेंती लिखने में कुल कितने अंकों का प्रयोग होगा क्या पूछ रहा है अगर हम एक से 50 तक अगर गेंती लिखते हैं तो क्ल कितने अंक प्रियोग होंगे तो हम जानते हैं बताया गया है आपको कि एक से लेके नौ तक जो है वो तो कितने अंख हो गए यह तो नौ अंख हो गए ठीक अब कितना लिखना है लिखना है एक से लेके पचास तक अथार्थ की 10 से लेके 10 से लेके 50 कितने अंख होंगे तो एक से लेके 50 तक पूछ रहा है एक से नौ तक हम जानते हैं कि इसमें तो टोटल अंख कितने होते हैं होते हैं यह संख्या कितनी है एक से नौ तक तो नौ हो गई अब नौ से जो उपर है नौ से उपर जितनी संख्या है वह कितने नौ से उपर जितनी संख्या होंगी तो आप कहेंगे कि यह परतेक संख्या यह तो एक एक अंकी होगी और यह संख्या कितनी होगी दोदो दो देख लेते हैं कि 10 से लेके 50 तक तो टूटल कितनी संख्या हो गई तो एक से घंति लिखेएं पचास तक तो 50 संख्या है इसमें से яти नौ तो संखया निकल जाएगी जो सिंगल वाली है जो सिंगल वाली संखया निकल जाएगी तो जो बचेगा वह क्या होगा यह बचा 44ben वह क्या है दो-दो-मका है एक से नफ़्य टक थो एक एक अंका और 10 से उपर 25 तक जाएंगे तो है कि एक ताहलेस्स पर करों तक यह लेकर नौ तक एक एक अंक और एक-टालीस और गुए कि एक तालीस संख्याएं बची अधितने में जो एक-टालीस अंक्या कि एक से लेके नौ तक तो नौ संख्याएं हो गई यह नौ संख्याएं हो गई लेकिन एक से पचास तक जो एक तालीश संख्या निकल लए है वह एक तालीश संख्या क्या निकल ला है तो एक तालीश संख्या निकल लाए कि यह दो-दो अंक्य है कि इतना कर्फर्म हो गया इस परकार हम इसे सालों करेंगे तो यह निकल जाएगा कि जो नौ संख्या है वह एक एक अंका है तो नौ यह तो नौ हो गया यह तो नौ हो गया यह कितने का है दो दो अंका है तो एक तालीस दुना के कितना प्रेयोग हो गया एक तालीस दुना के पचास तक क्या गेंती लिख सकते हैं तो टोल कितने हो गया यह तो नौ हो गया अब आसी यह तो टोल कितना हो गया एक औनवै है ऑनक टो टोल एक आनवै तो टोल क्या पूछरा है Çलिए नीश्ट क्रिसन देखते हैं देखिए एक से सौ तक गिंती लिखने में प्रियोग होने वाली कुल अंकुक की संख्या कितनी होगी सिंपल एक से नौ तक हम जानते हैं दस से लेके कितना तक 99 तक हम जानते हैं इसमें कितने प्रियोग हो रहे हैं इसमें आप कहेंगे कि इसमें तो प्रियोग हो रहे हैं आपका दो अंक बचा क्यातना 99 के बाद इस वाता है यह बचा तो इकलाओता यह तीन अंक का प्रेवग हुआ है तो हम जानते हैं कि एक से नौ तक कितने प्रेवग अंक होंगे तो नौ अंक होंगे कि सो से लेकर 99 हमने निकाला है कितनी संख्या होंगी नबवज संख्या होंगी यो कितने अंक होंगी कि 220 होंगी नुमना प्रेव मतलब 10 से लेकर 99 लीखें जाँ 180 परेंग होंगी हमने देख लिया पाले यह कितना है आफ एक दो तीन इसमें परिज़ी तीन और एड्ट कर देंगे टोटल कितना ऊग्या गया तो पुझ रहा है तो इनको टोटल क्या करें एक से लेके सो तक पूछ रहा है तो टोटल जोड़ दीजिए जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा कि यहां कैलकुलेट कर लेजिए नवासिति एक सो बानवे एक सो बानवे मतलभी कि अ हमरा क्या होगा और सुन जोड़ लेकर 90 कितना तो बार बार करने कि जरूद नहीं है एक से निनानवे तक कितना होते हैं एक सो नहासी होते हैं बस सव जोड़ लेते एक सो नमासे में सव में कितने आए एक दो तीन कि सब्सक्राइट अगर पूछ देता आप से कि कि एक से एक से एक सो पाइटालीस तक अगर एक से पाइटालीस तक लिखने में कुल प्रयोग होने वाले अंकों की संख्या अगर पूछ देता है तो आप क्या करते हैं तो हम जानते हैं कि एक से निनानवे तक एक से निनानवे तक कितने होते हैं यह एक सो नमासी होते हैं हमने ग्याद कर लिया है अब बचे कितना तो टोटल संख्या क्या है एक सो पाइटालीस है इसमें से निना निनानवे का तो हम लोग निकाल ली है तो इसमें से क्या करें निनान में हम माइनस कर दें यह 45 है क्या करें इतना में से माइनस कर ले यहां क्या चाहिएगा च्छै तेरह हो गया यह क्या है हमारी 46 शंखहाएं बच गई यह क्या हो गई हमारी 46 संख्याएं बच गई तो यह 46 संख्याएं क्या है तो यह 46 संख्याएं पर तेक संख्याएं जो आगे बढ़ेंगे सो से यह यह क्या है यह 145 तक लिखे हैं यह 46 संख्याएं है अगर अकांट करेंगे तो यह तो यह चिली संख्याएं क्या हैं तो तो परतिया च्याली संख्याएं कितने अंकों कि तो टोटल अंक कितने होंगे तो 46 गुने तीन गुणा कर लीजिए चतली अठारा चारतें बारा एक तेरह यह 138 हो गए 138 अगर अंक रहेंगे तो हम सो से लेके 145 लिख सकते हैं 138 यह और 119 यह टोटल जोड दीजिए 119 अपलस 139 यह हमरा क्या हो जाता है यह हमरा आंसर हो जाता है जोड लिजिए नो नो तिन बारक दो तीन सो सताइस अठार्थ हम 327 अगर अंक रहेगा अगर 327 टोटल अंक रहेगा तो हम एक ते लेके 145 तक गिन्पी लिख सकते हैं कि इतना कंफर्म हो गया चलिए आए नेश्ट किस्टन देखते हैं यह देखें एक से पांप सो तक गिंती लिखते समय कुल कितने अंकों की संख्या होगी कुल कितने अंकों की संख्या होगी तो कुल अंकों की संख्या पूछ रहा है अब देखिए हम जानते हैं कि एक से लेके 99 एक से नी नानवे तक हमने गयात कर लिया है कितना है या निकालना कितने हैं यह सो से लेके अगर 500 तक हम ग्याद कर लेंगे तो हमारी टोटल इसमें जोड़ देंगे तो एक देखिए 500 तो है यह संख्या टोटल 500 है इसमें से हम 99 संख्याओं का निकाल लिए है तो इसमें से 99 कम कर दीजिए जब 99 कम करेंगे यह क्या हो जाएगा क्या है कि एक हो जाएगा 0 जीरो कि चार कि क्या हो जाएगा 401 और देखिए जो 401 जो संख्याएं है क्या है 401 जो 401 संख्याएं है वह कितने कितने अंखों की हैं इसमें परतेक में तीन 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 अंख है तो टोटल संख्या कितनी हो जाएगी तो 400 एक में 3 का गुणा कर देंगे तो कितना हो जाएगा 3-3 0-12 यह 1203 कितना हो जाएगा 1203 मतलब कि 100 से लेके 500 तक अगर संख्या लिखेंगे तो टूटल कितने अंग हो जाएंगे तो टूटल अंग हो जाएंगे 1203 एक से लेके 99 तक कितना हो गए 119 हमने ग्याद किया है अगर दोनों को एड़ कर देंगे दोनों को एड़ कर देंगे तो यह हमारा कितना हो जाएगा 1392 यह अथार विकल्प नमबर यह हमारा क्या होगा राइट आंसर हो जाएगा चलिए नेश्ट क्रिश्चन देखते हैं अधि कर आए कि एक से 672 तक गेंती लिखने में कूल कितने अंकों की संख्या होगी कि अगर एसे कर लेते हैं तो एक से 99 तक एक से 99 तक हम जानते हैं टोटल कितने अंक होते हैं लाइन और देख लेते हैं आगे कितना सा सेलेकर चशोसोबहत्तर तक देख लेते हैं इसमें कितने अंक प्रयोगुंए हैं तो आप कहेंगे कि एसमें तो तो तीन तीन अंक प्रयोगुंए अब 99 तक 672 में से 99 घटा देते हैं क्योंकि 99 का तुमने निकाल लिया है 99 का तुन निकाल लिया है तो 670 में से क्या करिए 99 कम कर लिजिए तो क्या बच जाएगा तीन 16 कम कर लिजिए तो यह क्या होगा 12 12 में से 9 हो जाएगा क्या हो जाएगा तीन हो जाएगा यह क्या हो जाएगा 16 16 16 में से 9 हो जाएगा कितना हो जाएगा है कि साथ हो जाएगा फिर यह क्या बचेगा पाच पांसो प्तीहत्तर कितना हो जाएगा पांसो तीहत्तर 672 है अगर 672 में से हम क्या करेंगे 99 तक तो हमने ग्यात कर लिया है जब 99 घटाएंगे ठीक 500 क्या हो जाएगा 573 तो ये 573 क्या आ रहा है ये 573 क्या आ रहा है तो कहेंगे कि ये 573 हमरा क्या है 100 से लेके 672 तक संख्या लिख रहे है तो इसमें क्या हो रहा है इसमें 100 से लेके 672 तक संख्या लिख रहे हैं तो 573 संख्या होंगी जो 33 अंग की होंगी ये परतेक संख्या कितनी है 33 अंगों की है तो इसमें 3 का गुणा कर दीजिए तो कितना हो जाएगा ये 9 हो जाएगा एक हासिल दो हो जाएगा पांध्याई 15 15 एक कितना हो जाएगा अब टोटल संख्या कर निकालेंगे तो टोटल संख्या क्या करेंगे आइड कर लेंगे जब टोटल संख्या आइड करेंगे तो यह हमारा कितना आएगा कि टोटल संख्या आइड करिए यह कितना आजाएगा एक से 99 तक टोटल अंग हो जाएगे एक तो नमासी और निकालने हैं कि सह से लेके च्छासो बहत्तर तक टोटल अंग कितने हो जाएगे 1719 जोड़ दीजिए 1908 अथार्थ विकल्प नमबर ए हमरा क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा चलिए नेश्ट कृष्चन देखते हैं अब देखिए को रहा है कि एक से एक से एक से 8756 तक गीनती लिखने में कुल कितने अंकों की संख्या होगी अब देखिए इसको लिखेंगे तो हम एक 999 कर लेते हैं क्योंकि अगर करेंगे अगर 9999 करेंगे तो क्या हो जाएगा इससे अधिक हो जाएगा तो कम वाले करिए यह हो गया अब यहां से एक हजार से लेके कितना है अब यह है यहां तक तो हम ग्याद कर चुके हैं यह तक हम ग्याद कर चुके हैं कि एक से लेके 999 तक ग्याद नहीं करना है तो एक से निनानवे तक हमने निकाला था कितना निकाला था तो हमने निकाला था इतना तो हमने ग्याद किया था अब देखिए एक से लेकर 8756 तक निकाला है तो उसमें से तो 999 तक तो हमने निकाल लिया तो इतने में से घटा देते हैं कितनी संख्याय बचेगी उसी का निकाला है तो कितनी संख्याय बचेगी आठ हजार साथ सो कि छपन में हम क्या करते हैं कि 999 क्या करते हैं घटा देते हैं तो क्या बच जाएगा यह बच जाएगा आपका साथ हजार साथ सो संतावन यह तो बचेगा 7707 के बचेगा हमारी संख्याएं बच जाएगा क्या और और यह साथ हजार सासो संतावन जो रह संख्या है ये यहूं जो संख्यम है 70000 संद गांक्या है वह कितने कितने इंकों की है 3234 चार बताएंगे कि चार-चार एंक का है तो टोटल आंग कितने हो जाएंगे इसना में क्या करेंगे चार का गुणा कर देंगे जब गुणा कर देंगे आएगा हमरा का 31,228 हम निकाल लिए कि एक से लेके 999 तक कि 2889 अंख होंगे और निकाल लिए हमने कि 1000 से लेके 8756 तक कितनी होगी तो 31,000 28 एक तीस हजार 28 होगी तो टोटल पूछ रहा है तो टोटल का योग कर देते हैं कि टोटल का योग करेंगे यह क्या हमरा आएगा 33,917 33,917 मतलब बिकल्प नमबर सी हमरा क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा चलिए नेश्ट क्रिक्शन देखते हैं और देखिए क्या है एक से तक गिंती लिखते समय कूल कितने अंग का प्रयोग होगा और देखिए यहां निकाल लेजिए कि एक से लेके 9999 तक तो लिखी सकते हैं क्योंकि 9999 से अधिक है इतना हो गया अब यहां से 10,000 से लेके 10,025 तो यहां तक तो हमने निकाला है यहां तक तो हमने निकाल लिया है तो इतना कितना आया था 38,889 आया था 38,800 कितना आया था निकाल लिया है तो देखते हैं कितनी संख्याय बची है जिससे निकालना है तो यह 10,025 में से घटा देते हैं तो 10,025 में से 9,900 99 अगर माइनस करेंगे तो यह हमरा कितना आयेगा यह 0 आजाएगा, 0 आजाएगा, यह क्या आजाएगा? 26 यही तो होगा यह 0,0 आजाएगा, यह क्या आजाएगा? 26 तो इसका मतलाव हो कि जो 26 शंक्याय हैं? है कितनी शंक्याय क 175 ऱब लिए 1185 में से तो शंक्याय बाची है जो 26 संक्याय केवल जो है, वा कितने अगो होंगी तो केवल यह पांच पांच अगों किए Ho 30 कि जब तॉटल संख्या निकालेंगे नीकालेंगे तो कितनी हो जाएंगी सब्सक्राइब एड़ कर देंगे तो यह क्या हो जाएगा कि उन्तालीस और 49,000 जी उन्नीस यह हमारी क्या हो जाएगी यह हमारी संख्या हो जाएगी बिकल्प नंबर बी हमारा क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगी इस परकार किसी भी संख्या का पूछे तो हम क्या कर सकते हैं टोटल डिजिट निकाल सकते हैं चलिए मिलते हैं नेश्टे कलास में